सभी मित्रों को जय श्री राम, नमस्कार। मित्रों, आज का जो समय चल रहा है हमारे देश में, राजनीति पार्टियाँ सभी बीजेपी के खिलाफ सभी एकजुट हो रही हैं। आप सबको यह बात गौर से सुनना चाहिए और समझना भी चाहिए कि सभी का एक होना किसके लिए घाटा है और किसके लिए फायदा है। आप सबको यह पता होना चाहिए और मालूम भी है कि बीजेपी ही एक ऐसी पार्टी है जो हिंदू हिंदू देवी देवताओं के लिए लड़ती है। और ओवैसी जिस प्रकार से बिहार के चुनाव में ओवैसी हैदराबाद से आके मुस्लिम की बातें करते हुए, हिंदुओं के खिलाफ तमाम प्रकार की बातें करते हुए, इस देश के खिलाफ तमाम प्रकार की बातें करते हुए, हमारे देवी देवताओं के लिए अनाप शनाप बोलते हुए, यहाँ तक प्रधानमंत्री जी तक को उसने अनाप शनाप इस देश जो मुस्लिम समुदाय का ये ओवैसी है, ये इनके लिए इस्लाम पहले है, देश से कोई मतलब नहीं है इनका। वहाँ से आके, हैदराबाद से आके 20 सीटों पे बिहार में इलेक्शन लड़ा और वहाँ पे पाँच सीट जीत लिया, क्योंकि मुस्लिम सिर्फ एक मुस्लिम को वोट देगा। इससे क्लियर हो गया है कि मुस्लिम सिर्फ मुस्लिम को ही वोट देगा, न कि किसी हिंदू या किसी पार्टी बेस को वो वोट देगा। बिहार के चुनाव में यह दिखा है। अभी पश्चिम बंगाल में चुनाव होने जा रहा है। अब वहां के विधानसभा चुनाव में क्या होगा आप सबको पता है। पश्चिम बंगाल में मुस्लिम तादाद बहुत ज़्यादा है और जिस क्षेत्र में मुस्लिम तादाद है वहीं पर ओवैसी लड़ेगा, वहीं पर अपना पार्टी का लीडर वो खड़ा करेगा और वहाँ भी वो कुछ ना कुछ सीटें जीते, क्योंकि उनको पता चल गया है ओवैसी को। और ओवैसी खुल्लम में खुला मुस्लिम के लिए सपोर्ट करता है और मुस्लिम के लिए ही लड़ता है। और वैसे भी बीजेपी को भी खुल्लम में खुला आना चाहिए। हम हैं सभी हिंदू भाइयों को एक होना चाहिए, सभी हिंदू भाइयों को, उसमें ब्राह्मण क्षत्रिय वैश्य शूद्र की कोई बात नहीं है, सभी को मिल के एक होके बीजेपी को वोट देना चाहिए। बीजेपी पार्टी, क्योंकि चाहे कांग्रेस हो, सपा, बसपा या आपको यहाँ तक मैं बताऊं ममता बनर्जी तो वैसे भी हिंदुओं के खिलाफ है।
एक महाराष्ट्र में शिवसेना थी जिसपे हिंदू विश्वास रखता था और हिंदू उस पार्टी को अपना मानता था, लेकिन बाल ठाकरे जी के न रहने के बाद जिस प्रकार से शिवसेना पार्टी का रवैया हिंदू के खिलाफ आया हुआ है, जिस प्रकार से उद्धव ठाकरे जी अपनी पार्टी का संचार कर रहे हैं कांग्रेस के साथ मिलकर, और उस हिसाब से शिवसेना का भी हिंदू पक्ष में आना कुछ दिख नहीं रहा है। वो भी वैसी पार्टी हो गए हैं, सिर्फ उनको अपनी सत्ता की जरूरत है। सत्ता में आ जाएंगे, इसके बाद कौन हिंदू, कौन राम, कौन श्याम, कौन हनुमान, कुछ नहीं ये लोग मानते। इसलिए बोलता हूँ, समय है सभी हिंदुओं को अगर अपने आप को बचाना है तो मिलकर मिलकर एक संगठित पार्टी को वोट दो, बीजेपी को लाओ और बीजेपी को जिताओ, क्योंकि बीजेपी चाहे ना भी चाहे, जिस प्रकार से योगी जी कार्य कर रहे हैं उत्तर प्रदेश में हिंदुओं के लिए, हिंदू देवी देवताओं, हिंदू सनातन के लिए, उस प्रकार से कोई भी करने को तैयार नहीं है। राम मंदिर का मुद्दा था, वो हल हो गया। 370 का मुद्दा था, उसको हल कर दिया गया। ऐसे ही जो भी हिंदू के पक्ष में रहेगा उसको एक करते रहेंगे, ये पक्की बात है। और कोई दूसरी पार्टी नहीं करेगी, कांग्रेस से लेके चाहे कोई अन्य छोटी पार्टियां हों, कुछ नहीं करेंगी। एक साठ गांठ के साथ जिस प्रकार से फिल्म इंडस्ट्री में हिंदुओं की भावनाओं के साथ खिलवाड़ किया जाता है, आप देखते ही हैं कि मुस्लिम जो एक्टर्स हैं, मुसलमान एक्टर्स जो हैं, वो हिंदू के पक्ष में आके केवल दिखावा है, वो हिंदू के लिए रोल करेंगे, हिंदू नाम रखेंगे, हिंदू देवी देवताओं के ऊपर फिल्म बनाएंगे, क्योंकि उनको सिर्फ पैसे से मतलब है, उनको हिंदू के सभ्यता से क्या मतलब है, हिंदू संस्कार से क्या मतलब है। मैं आप सबको कहूं कि विदेश में सनातन धर्म को मानने वाले इतने हो गए हैं, लेकिन हमारे ही देश में सनातन धर्म को नहीं मान रहे हैं। नंगे प्रकार से, नंग प्रकार से फिल्म इंडस्ट्री में हमारे हिंदू लड़कियां घूम रही हैं।
अपने जिस्म का प्रदर्शन दिखा रही हैं। ये किसकी देन है? वामपंथी यानी मुसलमानों की देन है। मुसलमान जितने एक्टर्स हैं उनका बाइकाट किया जाए। और मैं भारत सरकार से भी यही कहूँगा कि उनके ऊपर रोक लगाया जाए, न कि अगर हिंदू एक्टर्स नहीं हैं तो उनके ऊपर रोक लगाए, अगर कोई मुस्लिम एक्टर्स है तो उसके ऊपर रोक लगाया जाए कि आप हिंदू के नाम पे फिल्म बनाना छोड़ दें, हिंदू देवी देवताओं, हिंदू धर्म के, सनातन धर्म के लिए आप लोग एक्टिंग ना करें, क्योंकि वो सिर्फ पैसे के लिए और हमारे सनातन धर्म के साथ खिलवाड़ करते रहते हैं, हमारे सनातन धर्म के साथ छेड़छाड़ करते रहते हैं। ये वामपंथी लोग हैं, ये वामपंथी तरीके से हमारे सनातन धर्म को बदनाम करने पे तुले हुए हैं। फिल्म इंडस्ट्री में जिस प्रकार से प्रचलन चल रहा है, अभी आमिर खान की कोई महाभारत जैसे फिल्म आने वाली है, उसमें वो कृष्ण का रोल करने वाले हैं। तो ऐसी फिल्मों का बाइकाट किया जाए और ऐसी फिल्मों को ना चलाया जाए। इसका जिम्मेदार सरकार को होना चाहिए। हमारे दिल्ली के मुख्यमंत्री ईद की मुबारकबाद देते हैं, दो आप देते हो दो ईद पे। कोरोना काल में आप अपनी अपनी जेब के लिए, अपने लिए शराब के ठेके खुलवा सकते हो, लेकिन हिंदू का अगर त्योहार आता है, उनका धार्मिक त्योहार आता है, तो उसके लिए आप ऑब्जेक्शन लगा देते हो। ये कौन सा नियम है भाई? ये कौन सा नियम है? कौन से तुम लोग किस प्रकार के मुख्यमंत्री हो? अभी दिवाली के पर्व पे उन्होंने कहा दिल्ली के दो करोड़ जो जनता है वो अक्षरधाम मंदिर आ जाए। अरे दिल्ली में दो करोड़ हिंदू नहीं रहते, उसमें मुस्लिम भी हैं। केजरीवाल जी, मुख्यमंत्री जी, आपको सोचना चाहिए कि मुसलमान क्या कभी भी जाके मंदिर में धूप अगरबत्ती या हवन पूजा पाठ करता है? आपको सोचना चाहिए, एक मुख्यमंत्री हो के आप कैसी वाहियात किस्म की बातें करते रहते हो। एक तो हिंदू त्योहारों पे आप लोग ऑब्जेक्शन लगा देते हो, रोक लगा देते हो कि ये मत जलाओ जी, पटाखे मत जलाओ जी, भीड़ मत करो जी। आपकी जेब, आप लोग अपनी जेब भरने के लिए जिस प्रकार से कार्य करते हो, हिंदू धर्म को, सनातन धर्म को ठेस पहुंचाते हो, बहुत ही गलत बात है। इसलिए मैं सभी हिंदुओं से कहता हूं कि अभी भी समय है, एक हो जाओ।
अभी भी समय है, एक हो जाओ, एक साथ होके बीजेपी को चुनो। बीजेपी ही पार्टी है तुम्हारे लिए लड़ सकती है, और तो सभी दल बदलू पार्टियां हैं, अपनी सत्ता के लिए वो कुछ भी करने को तैयार हैं, धर्म भी बदलने के तैयार हैं। और नहीं तो आप योगी की तुलना, योगी जी जिस प्रकार से हिंदू त्योहारों पे आते हैं और दूसरे त्योहारों को या मुस्लिम त्योहारों को अवॉइड कर जाते हैं कि बिल्कुल नहीं, मैं हिंदू हूं तो मैं हिंदू त्यौहार मानूंगा। लेकिन और नेता अखिलेश यादव से देख लीजिए, केजरीवाल जी से देख लीजिए या तेजस्वी यादव से देख लीजिए, सब लोग टोपियां पहन पहन के चलते हैं। क्या मिला उनको? तेजस्वी यादव को क्या मिला? हार। साधु यादव जिस प्रकार मुस्लिमों के लिए लड़ते थे, जीरो बटा लुल मिला उनको। क्या? जीरो बटा लुल। उनको मुसलमानों ने वाइट कर दिया हिंदू के नाते। हैदराबाद से आया हुआ ओवैसी जीत गया और तुम वहीं बिहार के रहने वाले जीरो बटा लुल। और ले लो मुसलमानों की वोट और कर लो उन लोगों की तरफदारी। तो मैं यही कहूंगा आप सबसे कि अगर हिंदुस्तान और अपने सनातन धर्म, हिंदू धर्म।